नमस्कार मैं हूँ आपके सौथ प्रगती और आप देख रहे हैं टोटल टेवी खब्रों की शुरवात करेंगे दैरादून से आपको सीधा लिए चलते हैं दैरादून जहां ब्रधान मंत्री नरींद्र मोधी पहुचे हुए हैं जुनता को संबोधित कर रहे हैं क्या कुछ और दिरासत भी जिस मंत्र के साथ आगे बढ़ रहा है उत्तराकन उसका प्रखर उधाहरन है साथ कहां आप सभी बिजनेस की दुनिया के दिगज हैं और जो बिजनेस की दुनिया के लोग रहते हैं वो जरा अपने काम का स्वाट एनालिसिस करते हैं आपकी एक्तम कंपरी की ताकत क्या है कमजुरी क्या है आउसर क्या है चुनोतिया क्या है और आप उसका आकलन करकर क्या अपनी आगे की रणदेती बनाते हैं एक राष्ट के रुप में आज हम भारत को लेकर ऐसी ही स्वाट एनालिसिस करें तो क्या पुणते हैं? हमें चारों तरफ एस्पिरेशन्स, होप, सेल्फ कॉन्फिडेंस, इनोवेशन और अपर्चुनिटी ही देखेगी आपको आज देश में पॉलिसी डिवन गवनस दिखेगी आपको आज पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए देश वासियों का मजबुत आगरत दिखेगा आकांक्षी भारत आज अस्थिरता नहीं चाहता वो स्थीर सरकार चाहता है हाल में हुए विदान सबाच चुनाव में भी हमने ये देखा है और उत्राखन्ने लोगों ने पहले ही करके दिखाया है जनता ने स्थीर और मजबुत सरकारों के लिए जनादेश दिया है जनता ने गुड गवर्नेंस के लिए वोट दिया गवर्नेंस के ट्रेक रिकोर्ड के आधार पर वोट दिया है आज भारत और भारतियों को दुनिया जिस उमीद और सम्मान से देख रही है और अभी सभी उद्योग जगत के लोगों ने इस बात का जिक्र भी किया हर भारतियों एक दाईत को रूप में इसे ले रहा है हर देश वाज़ी को लगता है कि विक्सिद भारत का निर्मान उसकी अपनी जिम्मेदारी है हर देश वाज़ी की जिम्मेदारी है इसी आत्म विश्वास का परणाब है कि कोरोना महा संकट और उद्वों के संकट के बावजूद भारत इतनी तेजी से विक्सिद हो रहा है आपने देखा है कि कोरोना वैक्सिन हो या फिर एकोनोमी पॉलिसी भारत ने अपनी नीतिया अपने सामर्थ पर बरोसा किया उसी कारणाच भारत बाकी बड़ी अर्थववस्ताओं की तुल्ना में अलग ही लीग में दिखता है राष्टियस्तर पर भारत की इस मजबुति का फाइदा उत्राखन समेट देश के हर राज्य को हो रहा है साथियों इन परिस्तितियों में उत्राखन इसलिए भी विशेश हो और स्वाबा भी खो जाता है क्योंकि यहां डबल इंजिन सरकार है उत्राखन में डबल इंजिन सरकार के डबल प्रयास चारों परब दिख रहा है राज्य सरकार अपनी तरब से जमीनी सच्चाई को समझते विए यहां तेजी से काम कर रही है इसके अगावा भारत सरकार की योजनाओं हमारे वीजन को भी यहां की सरकार उतनी ही तेजी से जमीन पर उतारती है आप देखिए आज भारत सरकार 21 सदी के आदुनिक कनेक्टिविटी के इंफ्रसेक्टर पर उत्राखन में अभूत्पुर्वा इंवेश्मेंट कर रही है केंद्र सरकार के इन प्रयासों के बीच राज्य सरकार भी छोटे शहरों और गाव कस्बों को जोडने के लिए पूरी शक्ति से काम कर रही है आज उत्राखन में गाव की सड़के हो या फिर चार दाम महामार इन पर अभूत्पुर्वा गति से काम चल रहा है वो दिन दूर नहीं जब दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस वे से दिल्ली और देहरादून की दूरी धाई गंटे होने वाली है बिहरादून और पंतनगर के एरपोर्ट के विस्तार से एर कनेक्टिविटी शसक्त होगी यहां की सरकार हैली टेक्सी सेवाओं को राज के भीतर विस्तार दे रही है रिशिकेश कर्ण प्रयाग यह रेल लाइन से यहां की रेल कनेक्टिविटी ससक्त होने वाली आधुनिक कनेक्टिविटी जीवन तो आसान बना ही रही है यह बिजनेस को भी आसान बना रही इससे खेती हो या फिर टूरिजम हर सेक्टर के लिए नई संभावना एक खुल रही लॉजिस्टिक्स हो स्टोरेज हो टूर ट्रेवल और हस्पडेलिटी हो इसके लिए यहां नए रास्ते बन रहे हैं और यह हर नया रास्ता हर इन्वेस्टर के लिए एक गोल्डन आउपर्चुनिटी लेकर आया है साथियों पहले की सरकारों की अप्रोथ थी कि जो हिलाके सीमा पर है उन्हें ऐसा रखा जाए कि एक्सेस कम से कम हो डबल इंजिन सरकार ने इस सोच को भी बदला है हम सीमा वर्ती गामों को लास्ट विलेज नहीं बलकि देश के फस्ट विलेज के रुपे विख्सित करने में जूटे हैं हमने एस्परेशनल डिस्टिक प्रोग्रेम चलाया अब एस्परेशनल बलॉग प्रोग्रेम चला रहे है ऐसे गाम ऐसे छेत्र जो विकास के हर पहलू में पीछे थे उन्हें आगे लाया जा रहा है यानि हर इन्वेस्टर के लिए उत्राखन में बहुत सारा ऐसा अन्टैप पोटेंशल है जिसका आप जाजा से जाजा लाब उठा सकते हैं साथियों डबल इंजिन सरकार की प्रात्विक्ताओं का उत्राखन को कैसे डबल फाइदा मिल रहा है इसका एक उधारण टूरिजम सेक्टर भी है आज भारत को देखने के लिए भारतियों और विदेश्यों दोनों में अभुद्परो उत्सा देखने को मिल रहा है हम पूरे देश में थीम बेस्ट टूरिजम सरकीट तयार कर रहे है कोशिच यह है कि भारत के नेचर और हेरिटेज दोनों से ही दुनिया को परिचित कराये जाए इस अभ्यान में उत्राखन टूरिजम का एक ससक्त ब्रांड मनकर उभरने वाला है यहां नेचर कल्चर हेरिटेज सब कुछ है यहां योग आईरुवेट तीज एडवेंचर स्पोर्ट हर प्रकार की संभावना है इनी संभावनाओं को एक्स्प्लोर कर रहा और उन्हें आउसरों में बदलना यह आप जैसे साथ्यों की प्रात्मिकता जरूर होनी चाहिए और मैं तो यह कोई बात कहूंगा यहां जो लोग आए उनको अच्छा लगे बुरा लगे लेकिन यहां कुछ लोग ऐसे हैं जिनके माद्यम से उन तक तो मुझे बात पहुँचा नहीं है लेकिन उनके माद्यम से उन तक भी पहुँचा नहीं है जो यहां नहीं है खास करके देश के दन्ना सिठो को मैं कहना चाहता हूँ अमीर लोगों को कहना चाहता हूँ मिलियोनर बिलियोनर से कहना चाहता हूँ हमारी हाँ माना जाता है कहा जाता है जो शादी होती है न वो जोड़े इश्वर बनाता है इश्वर तै करता है जोड़ा मैं समझ नहीं पा रहा हूँ जोड़े जब इश्वर बना रहा है तो जोड़ा अपने जीवन की यात्रा उस इश्वर के चननों में आने के बजाए विदेश में जाकर कि क्यों करता है और मैं तो चाहता हूँ मेरे देश के नव जवानों को मेकिन इंडिया जिसे हैं नहीं वैसे ही एक मूवमेंट चलना चाहिए वेड़ी इंडिया शादी हिंदुस्तान में करो यह दुनिया के देश में शादी कर ले यह हमारे सारे धना से डाजकल फैशन हो गई है यहां कई लोग बैठे होंगे अब नीचा देखते होंगे और मैं तो चाहूंगा आप कुछ इन्वेस्टमेंट कर पाऊ और न कर पाऊ छोड़ो हो सकता है सब लोग न करे कम से कम आने वाले पांच साल में आपके परिवार की एक डेस्टिनेशन शादी उत्राखंड में करिए अगर एक साल में पांच हजार भी शादिया यहां होने लग जाए ना नया इंफ्रासेक्टर खड़ा हो जाएगा दुनिया के लिए यह बहुत बड़ा वेडिंग डेस्टिनेशन मन जाएगा भारत के पास इतनी ताकत हैं मिलकर के ताय करें कि यह करना है हो जाएगा जो इतना सामुर्द है साथियों बदलते हुए समय में आज भारत में भी परवर्तन की एक तेज हवा चल रही हूँ बीते दस वर्सों में एक आकांक्षी भारत का निर्माण हुआ है देश के एक बहुत बड़ी आबादी थी जो भाव में थी वन्चित थी वो असुविदाओं से जुड़ी हैं अब वो उन सारी मुसिबतों से निकल करके सुविदाओं के साथ जुड़ रही हैं नए अवसरों से जुड़ रही हैं सरकार की कल्यानकारी योजनाओं की वज़े से पांच साल में साड़े तेरे करोड से जादा लोग गरीबी से बहार आये हैं इन करोडों लोगों ने अर्थ वबस्ता को एक नई गती दी हैं आज भारत की भीतर कंजम्शन बेज एकोनामी तेजी से आगे बढ़ रही हैं एक तरफ आज नियो मिडल क्लास है जो गरीबी से बहार निकल चुका है जो नया नया गरीबी से बहार निकला है वो अपने जरुरतों पर ज्यादा खर्च करने लगा है दूसरी तरफ मिडल क्लास है जो अपनी आकांच्छों की पूर्ती पर अपनी पसंद की चीजों पर भी ज्यादा खर्च कर रहा है इसलिए हमें भारत के मिडल क्लास की पोटेंशल को समझ रहा होगा उत्राखंड में समाज की ये शक्ति भी आपके लिए बहुत बड़ा मार्केट तैयार कर रही है साथियों में आज उत्राखंड सरकार को हाउस अफ हिमाले ब्रांड लाउंच करने के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता है ये उत्राखंड के लोकल उत्पादों को विदेशी बाजारों में स्थापित करने के लिए बहुत अभीनव प्रयास है ये हमारी वोकल फर लोकल और लोकल फर ग्लोबल की अवधारणा को और मजबुत करता है इसे उत्राखंड के स्थानिय उत्पादों को विदेशी बाजारों में पहचान मिलेगी नया स्थान मिलेगा भारत के तो हर जिले हर ब्लॉक में ऐसे प्रोड़क्ट है जो लोकल है लेकिन उन में ग्लोबल बनने की संभावना है मैं अक्सर देखता हूँ कि विदेशों में कई बार मिट्टी के बरतन को भी बहुत स्पेशल बनाकर प्रस्थूत किया जाता है ये मिट्टी के बरतन वहां बहुत महंगे दामों मिलते हैं भारत में तो हमारा विश्व कर्मा साथी ऐसे अनेक बहत्रनी प्रोडक्स पारमपारी ग्रूप से बनाते हैं हमें स्थानिय उत्पादों के लिए इस तरह के महत्तों को भी समझना होगा और इनके लिए ग्लोबल मार्केट को एक्स्प्लोर करना होगा और इसलिए ये जो हाउस अभिमाले ब्रांड अब लेके आये हैं उसे मुझे एक व्यक्तिक अद्रुप से आनन का विश्व है मेरे लिए यहां बहुत कम लोग होंगे जिदों को साइड मेरे एक संकल्प के वीशे में पता होगा क्योंकि ये संकल्प कुछ ऐसे मेरे होते हैं उसमें आपको सिधा बेनिफिट साइड न दिखता हो लेकिन उसमें ताकत बहुत बड़ी है मेरा एक संकल्प है आने वाले कुछ समय में मैं इस देश में दो करोड ग्रामिन महिलाओं को दो करोड ग्रामिन महिलाओं को लगपती बनाने के लिए मैंने लगपती दीदी अभ्यान चलाया है दो करोर लगपती दीदी बनाना हो सकता है कठीन काम होगा लेकिन मैंने मन में संकल बना लिया यह हाउस अभ हिमाले जो ब्रांड बनती है न तो मेरा जो दो करोड लगपती दीदाने बनाने का काम है वो तेजी से इसमें बढ़ जाएगा और इसलिए भी मैं दन्यवाद करते हूँ साथियों आप भी एक बिजनेस के रुप में यहां के अलग-अलग जीलों में ऐसे प्रोडक्स की पहचान करें हमारी बेहनों के सेल्फ हेल्फ गृुप्स हो F.P.O.s हो उनके साथ मिलकर नई संभावनों को तलास करें यह लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए एक अधभूत पांटरशिप हो सकती है साथियों इस बार लाल के लिए से मैंने कहा है कि विख्सित भारत के निर्मान के लिए नेशनल करेक्टर राष्ट्रे चरित्र को ससकत करना होगा हम जो भी करें वो विश्व में स्रेष्ट हो हमारे स्टैंडर्ड दुनिया फॉलो करें हमारी मैनिफेक्टरिंग जीरो इफेक्ट, जीरो डिफेक्ट के से दांद पर हो एक्षपोर्ट ओरियेंटेड मैनिफेक्टरिंग कैसे बड़े हमें अब इस पर फोकस करना है केंद्र सरकार ने पियलाई जैसा एक महत्वा कांशिय अभ्यान चलाया है इसमें क्रिटिकल सेक्टर्स के लिए एक इकोसिस्टिम बनाने का संकल्पस पर्ष्ट दिखता है इसमें आप जैसे इस हाथियों की भी बहुत बड़ी भूमी का है ये लोकल सप्लाई चेन को हमारे MSMEs को मजबुत करने का समय है उस पर निवेश करने का समय है हमें भारत में एसी सप्लाई चेन विक्सित करनी है कि हम दूसरे देशों पर कम से कम निर्भर हो हमें उस पुरानी मानसिक्ता से भी बहार आना है कि फलाज अगर कोई चीज कम विमत वे उपलब्द है तो वहीं से इंपर्ट कर दो इसका बहुत बड़ा नुकसान हमने जेला है आप सभी उद्यमियों को भारत में ही केपेसिटी बिलिंग पर भी उतना ही जोड देना चाहिए जितना फोकस हमें एक्सपोर्ट को बढ़ाने पर करना है उतना ही अधिक बल इंपर्ट को घटाने पर भी देना है हम पंद्रा लाग करोड रुपिये का पैट्रोलियम प्रोडक्ट हर साल इंपर्ट करते हैं कोईला प्रधान देश होते हुए भी हम चार लाग करोड का कोईला हर साल इंपर्ट करते हैं पिछले दस वर्सों में देश, देश में दलहन और तिलहन इसके इंपोर्ट को कम करने के लिए अनेक प्रयास हुए है, लेकिन आज भी देश को 15,000 करोर पे से ज़्यादा की दाले बार से इंपोर्ट करनी पड़ रही है, अगर भारत दाल के मामले में आत्मनिर पर होगा, त आत्यों आज हम, नूट्रिशन के नाम पर, और मैं तो देखता हूँ, किसी भी मिडल काथ फैमिली के यहां बोजन के लिए चले जाईए, उसके डाइनिंग टेबल पर है, भाती भाती की चीजे पैकेट पड़े होते हैं, विदेशों से आये हुए, और वो पैकेज फूर क इतना फैशन बढ़ते हुए मैं देख रहा हूँ, जब कि हमारे देश और उस पर लिख दिया, कि प्रोटिन रीज है, खाना शुरू, आयन रीज है, खाना, कोई इंक्वाइरी नहीं कर दबर लिखा है, हो गया, और बेडिन फ़लाना देश है, बास मारो थप्पा, अरे हमारे देश में मिलेट से लेकर दूसरे तमाम फूर है, जो कहीं अधिक नुट्रिशियस है, हमारे किसानों की मेहनत पानी में नहीं जानी चाहिए, यहीं उत्राखन में ही, ऐसे आयूस है, जुड़े और्गिनाइक फल सब्जिया, जुड़े उत्पादों के लिए, अनेर संभावना है, एक किसानों और उदमियों दोनों के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोल सकते हैं, पैकेज फूर के मार्केट में भी हमारी छोटी कम्पनियों को, हमारे पूरस को ग्लोबल मार्केट तक पहुंचाने में, मैं सह बताओ कि आप सभी को अपनी भू अपनियों के लिए भारत निवेशकों के लिए ये मैं समयता हूँ, अभुत्पुर्व समय है, अगले कुछ वर्षों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनोमी बनने जा रहा है, और मैं देश वाच्चियों को विश्वाद दिलाता हूँ, कि मेरी तीसरी टम में देश दुनिया में पहले तीन में होके रहेगा, स्थीर सरकार, सपोर्टिव पॉलिशी सिस्टिम, रिफॉर्म से ट्रांस्फॉर्म की मान सिक्ता और विख्षिद होने का आत्म इश्वाद, ऐसा सहियोग पहली बार बना है, इसलिए मैं कहता हूँ, यही समय है, सही समय है, यह भारत का समय है, मैं आपका अहवान करूँगा, उत्राखन के साथ चलकर, अपना भी विकास करिए, और उत्राखन के विकास में भी सही योग पाजी जुरूर बनिये, और मैं हमेशा कहता हूँ, हमारी यहां सालों से एक कलपा बनी हुई है, बोला जाता है, कि पहाड की जवानी और पहाड का पानी, पहाड के काम नहीं आता है, पहाड की जवानी और पहाड का पानी, पहाड के काम नहीं आता है, जवानी रोजी रोटी के लिए कहीं चली जाती है, पानी बहकर के कहीं पहुँच जाता है, लेकिन मोदी ने ठान ली है, अब पहाड की जवानी, पहाड के काम भी आएगी, और पहाड का पानी भी पहाड के काम आएगा इतनी सारी संभावनाए देख करके मैं इस अंकल्प ले सकता हूँ कि हमारा देश हर कौने में सामर्त के साथ खड़ा हो सकता है नई उर्जा के साथ खड़ा हो सकता है और इसलिए मैं चाहूंगा कि आप सभी साथ ही इस अवसर का अधिक्तम लाब उठाए नीतियों का फाइदा उठाईए सरकार नीती बनाती है ट्रांस्परंट होती है हर एक के लिए खुली होती है जिसमें दम हो आजाए मैदान पर फाइदा उठा ले और मैं आपको गरंटी देता हूँ जो बाते हम बताते हैं उसके लिए हम डट करके खड़े भी रहते हैं उसे पूरा भी करते हैं आप सभी इस महत्पपुन अवसर पर आए हैं उत्राखन का मुझ पर विशेज अधिकार है और जैसे कईयों ने बताया कि मेरे जीवन के एक पहलू को गर बनाने में इस धर्ती का बहुत बड़ा योगदान है अगर उसे कुछ लोटाने का अवसर मिलता है तो उसका हानन्द भी कुछ और होता है और इसलिए मैं आपको निमंत्रित करता हूँ आईए इस पवित्र धर्ती की चरण माते पर लेकर के चल पढ़िए आपकी विकास यात्रा में कभी कोई रुकावट नहीं आएगी ये इस भूमी के अशिरवाद है बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत सुब कामना है